गीता एक गड़ी बेटी है, वह बेन माबाप की बेटी है, इसमें उसके सास और उसका पती उसे जादा कुछ नहीं किये था, गीता की घर में गीता की ही चलती थी, वो जो कहती थी उसके सास और उसका पती बीना कुछ कहें माल लेता था, क्योंकि वो एक बेन माबाप की कुछ काम उसकी बैटी भी करती थी गीता तो रोज अपना पर्स लेकर बाहर गुम्ने चली जाती थी किता को कोई कहता सबै नहीं था कि वो इस तरह रोज बहार ना जाए या घर का काम गर काम उसका पती और उसकी साथ कर लेती थी लेकिन एक दिन उसके पती को उसकी सास ने कहा कि बेटा गीता को ना डोको टोको तो उसको समझाओ कि इस तरह रोज बाहर जाना सही नहीं होगा हाँ वो बहार जा सकती पर वो अगर कभी कबर जाए तो ठीक है लेकिन अगर वो इस तरह रोज बहार जाएगी तो हमारे समाज के लोग क्या कहेंगे ये सब सुनके गीता का पती बहुत परिशान रहने लगा उसे समझ ही नहीं आता था कि वो करे तो क्या करे अगर वो गीता को कुछ कहता था तो गीता नाराज हो जाती उसे समझ ही नहीं आता कि वो करे तो क्या करे वो गीता को कुछ ज़्यादा बोल भी नहीं सकता था और वो नहीं मा के बाट टाल सकता था इसी तरह गीता रोज अपने ससुराल वालों को कुछ न कुछ कहती रहती घर में कुछ भी करना हो गीता की ही चलती थी वो अपने पती और अपनी सासु को बहुत बाते सुनाती थी अगर उनसे कोई काम ठीक से नहीं होता तो भी वे उन्हें डाट लगाती थी फिर भी उसका पती और उसकी सास चुप चाप उसके सारी बाते सुनते रहते थे ये सोच कर कि कभी न कभी गीता को एहसास होगा कि वो जो वेवार करती है वो सही नहीं है हम उसे लाड़ प्यार करने हैं इसका मतलब ये नहीं कि वो हवा में उड़ने लगे पर ये बात कभी उसके सहसु ने और उसके पती ने उसके मूँपन नहीं गई उन्हें सिस इसी बात का विश्वास था कि कभी न कभी उसे इस चीछ का एहसास होगा एक दिन ऐसे ही गीता अपनी सहेली रशमीर से मिलने जाती है वो दोनों काफी दिनों के बाद मिलती है रस्मे उसको सारी बाते बताती है कि कैसे उसकी सासू उस पर अत्याचार करती है और उसका पती भी उसकी सास की मदद करता है उसे कुछ नहीं कहता उसकी सास उसके पती को उसकी खिलाब भड़काती भी रहती है वो चाहे कितना भी काम कर ले, कितनी भी अच्छे तरीके से घर की सारी सफाई करे, सारा काम करे, फिर भी उसके सासू उसमें नौकजुक निकाली देती थी और उसका पती भी उसके माँ का साथ देता था जब ये बात रश्मी ने गीता को बताई, तो गीता को एहसास हुआ कि वो तो अपने पती और अपने सासू के साथ इतना बुरा वेवार करती है, घर का कोई काम नहीं करती, फिर भी उसके सासू और उसका पती उसे कुछ नहीं कहता, वो उन्हें बार-बार छोटी-छोटी च सामने रोने लगती है, उन्हें सब बात बताती है कि उसे उसकी गल्ती का अहसास हुगया, वसने अaround गलत किया, तब उसकी सासू कहती है कि पेटा रोऊ मत, हमें विश्वास था कि तुम्हें एक ना एक दे अपनी गल्ती का एहसास होगा, और तुमने गल्ठी चाहें केसी बिकी हो लेकिन तुम्हें अपनी गल्टी का अहसास हो गया बस यही बड़ी बात है अब हम सब साथ मिलकर हसी-खुशी रहेंगे तुम बिल्कुल शोक मत मनाओ क्योंकि हमें पूरा भरोसा था कि तुम्हें कच्छी लड़की हो और तुम्हें एक नएक दिन अपनी गल्टी क अहसास जरूर होगा इसके बाद गीता और उसका परिवार साथ मिलकर हसी-खुशी रहने लगा वो सब मिलकर सारा काम करते और हसी-खुशी जीवन यापन करते अगर आपको इस्टोरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें